Hey guys, my name is Sandeep Kesarwani, faculty of English. आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पे बात करूंगा, that is time management. एक ऐसा पॉइंट, एक ऐसा मुद्दा जिसको लेकर ज्यादातर स्टूडेंट्स या ज्यादातर हर कोई परेशान है दोस्तों, क्योंकि आज किसी से भी पूछो कि आपके पास टाइम है ये करने का, तो वो साफ कह देता है कि भाई साहब टाइम ही नहीं है मेरे पास, कहीं जाने का टाइम नहीं है, कुछ नया करने का टाइम नहीं है, कुछ नया पढ़ने का टाइम नहीं है, पूरा सिलेबस कंप्लीट करने का टाइम नहीं है। तो ये टाइम की प्रॉब्लम जो आज के टाइम में इतनी ज्यादा हो चुकी है, क्या ये प्रॉब्लम हमेशा रही है या अगर आज के टाइम में है तो इसका सोल्यूशन क्या है, ये सारी चीज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। session को आगे बढ़ाए उससे पहले मैं चाहूंगा एक बार फटाफट आप लोग वीडियो को शेयर कर दो और भी बच्चे कनेक्ट हो जाए, सो that हर किसी की प्रॉब्लम जो time management से रिलेटेड है वो सॉल्व की जा सके। My dear students, study guide channel पे आप ये शानदार वीडियो देख रहे हैं। अगर आप इस वीडियो को कहीं भी देखें तो आप स्टडी गाइड चैनल को तुरंत सर्च करें यूट्यूब पर और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। इससे ऐसी बहुत सारी शानदार क्लासेस आपको रोज मिलेंगी जहां पे आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन मिलेगा। मेरी हर रोज इतनी क्लासेस होती हैं। अगर आप इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं मुझसे तो इन टाइमिंग्स पर आप मुझसे इंग्लिश पढ़ सकते हैं। time management की प्रॉब्लम को शुरू करने से पहले हम सबसे पहले एक चीज का एक सवाल खुद से पूछेंगे, जो मैं चाहूंगा कि आप लोग भी खुद से पूछें कि आजकल समय की इतनी कमी क्यों महसूस होती है? आजकल समय की इतनी कमी क्यों महसूस होती है? ये कमी जो समय की आजकल महसूस हो रही है, क्या ये कमी पहले भी थी, हमेशा रही है, या केवल आजकल ही हो गया है? मेरे प्यारे साथियों, थोड़ा सा मैं आपको लेके चलूंगा आज से कुछ साल पहले, जब शायद हम आप थे भी नहीं, केवल हम आप अपने ग्रैंडफादर से या फादर से सुनते हैं जिसके बारे में उन एज में लेके चलते हैं। आज से ज्यादा नहीं, 40-50 साल पहले, 60-70 साल पहले अगर हम देखें, हम अगर लोगों से बात किया करते थे तो लोगों के पास क्या हुआ करता था दोस्तों, अगर कहीं भी जाना हुआ करता था, जैसे मैं यहां पे आपको एक ऐसे डिवाइड कर देता हूं, यहां पे ये है आपका कोई पास टाइम जिसका कम से कम 40-50 साल पहले की बात हुई होगी, और ये है हमारा आज का प्रेजेंट। लोगों को अगर किसी से भी मिलना हुआ करता रहा होगा तो लोग किस तरीके से ट्रेवल करते थे, उनके पास क्या साधन हुआ करते थे? या तो वो साइकिल से जाते थे दोस्तों, या तो वो पैदल जाते थे, ऑन फुट जाते थे, या तो वो साइकिल से जाते थे या तो वो पैदल जाते थे, तांगा से जाते थे। ट्रेन वगैरह बहुत ज्यादा नहीं थी, और प्लेन और कार वगैरह तो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते थे इंडिया में, इंडिया की बात कर रहा हूं। तो पहले के समय में लोग साइकिल से जाया करते थे और उसके बावजूद भी समय से पहले पहुंच जाते थे जहां भी जाना हुआ करता था। आज के टाइम में हमारे पास क्या है दोस्तों, हमारे पास आज के टाइम में बाइक है, हमारे पास कार है, हमारे पास ट्रेवल करने के लिए ट्रेन है, हमारे पास ट्रेवल करने के लिए प्लेन है। यानी हमारा जो पिछले समय, पहले के समय में जो टाइम लगता था और आज जो समय लगता है, हमने उस समय को बहुत ज्यादा रिड्यूस किया है। लेकिन वो जो समय रिड्यूस करने, जैसे मान लीजिए 50 किलोमीटर की जर्नी करनी होती थी तो भाई साहब 5-5, 10-10 घंटे लग जाते थे। आज 50 किलोमीटर की जर्नी हम आधे घंटे 1 घंटे में कर लेते हैं। तो जो 10 घंटे लगते थे 1 घंटे में हो रही है, यानी कि हमारा 9 घंटे का समय अब आज के टाइम में बचना शुरू हो गया, फिर भी हमारे पास टाइम नहीं है। अगर हमें किसी को कोई मैसेज भेजना हुआ करता था तो हम मैसेज को लेटर के फॉर्म में भेजा करते थे। आज हम क्या करते हैं, हम सीधा व्हाट्सएप करते हैं भाई साहब, हम सीधा व्हाट्सएप करते हैं, इंस्टा पे डालते हैं, फेसबुक पे कर दिए, कुछ भी पर्सनली मैसेंजर पे भेज दिए। ये शुरू हो गया दोस्तों। पहले के टाइम में लेटर पहुंचने में 2 दिन, 4 दिन, 6 दिन, 1 हफ्ते लग जाया करते थे। आज के टाइम में 1 सेकंड के अंदर सामने वाला मैसेज आप जो कहना चाह रहे हो आप अपना डिलीवर कर सकते हो। सोचो 6 दिन का समय जो हमारा उस समय लगता था, उसके बावजूद भी हमारे पास टाइम ही टाइम था। आज 1 सेकंड में वो कर लिया तो 6 दिन बचा हर एक बात कहने वाला, फिर भी हमारे पास टाइम नहीं है। कुल मिला के हर एक चीज में अगर हम देखें तो हमारा आज जो है हमारे कल से बहुत ज्यादा फास्ट हो चुका है, जिसकी वजह से हमारे पास आज के समय में बहुत समय होना चाहिए था, लेकिन फिर भी हमारे पास टाइम नहीं है। कभी सोचा है आपने इस टाइप से बच्चों, कभी सोचा है इस टाइप से कि आखिर ऐसा क्यों यार, हम सब चीजों में तो एडवांस हो गए, सब चीजों में हम एडवांस हो गए, हम ट्रेवल करने में एडवांस हो गए, किसी से अपनी बात रखने में एडवांस हो गए, मिलने में एडवांस हो गए, सब चीजों में हम बहुत तेज हो गए, तो हमारे पास तो पहले से बहुत ज्यादा टाइम होना चाहिए ना, लेकिन टाइम नहीं है अपने पास। क्यों नहीं है? क्योंकि आज जो समय हम पिछले समय के हिसाब से अगर देखें तो आज हम जो बचा रहे हैं वो एक्चुअली बचा नहीं रहे हैं, उसको उन जगहों से बचा के उसको हम कहां पे लगा रहे हैं? डिस्ट्रैक्शन में। हम उस चीज को कहां पे लगा रहे हैं दोस्तों? डिस्ट्रैक्शन में। हमारा जो माइंड है ना वो बहुत ज्यादा डिस्ट्रैक्शन का शिकार हो चुका है। डिस्ट्रैक्शन हो चुका है दोस्तों हमारा माइंड सोशल मीडिया का, डिस्ट्रैक्शन हो चुका है हमारा माइंड सोशल मीडिया का साथियों। फेसबुक आजकल रील बड़ा ट्रेंडिंग में चल रहा है, insta reel, Facebook reels, reels को स्क्रॉल करने में बहुत मास्टर हो चुके हैं हम आप सभी लोग। कभी टिकटॉक था तो टिकटॉक दिन रात टिकटॉकर हो गए सारे के सारे लोग, पूरा हिंदुस्तान टिकटॉकर हो गया था भाई साहब। तो कुल मिला के पहला हमारे डिस्ट्रैक्शन, हम डिस्ट्रैक्ट हो गए हैं दोस्तों सोशल मीडिया में। इस वजह से जो हमारा समय बचा हमारे पुराने समय के हिसाब से आज के टाइम में जो टाइम हमारा बचा उसका कुछ हिस्सा हमारा ये सोशल मीडिया खा के चला गया। दूसरा हिस्सा हमारा सोशल मीडिया के बाद जो खा के चला गया है वो खा के चला गया है दोस्तों BF and GF, boyfriend girlfriend. भाई साहब लड़का है तो उसको गर्लफ्रेंड चाहिए, क्यों? क्योंकि उसके दोस्त की गर्लफ्रेंड हो चुकी है। लड़की है तो उसको बॉयफ्रेंड चाहिए, क्यों? क्योंकि इसके है सहेलियों के बॉयफ्रेंड हो चुके हैं। जहां का ये कल्चर है, मैं ये नहीं कह रहा कि हर जगह पे है, लेकिन बॉयज के केस में तो हर जगह है भाई साहब। गर्ल्स के केस में मेट्रो सिटीज में माने जा सकते हैं, गांव वगैरह में उतना ज्यादा नहीं है, लेकिन बॉयज के केस में चाहे गांव लो चाहे शहर लो, सब जगह का सेम किस्सा है भाई साहब। हर बॉय को एक सहेली चाहिए, सहेली चाहिए उसको।
तो हम इंसान का जो माइंड डिस्ट्रैक्ट होना स्टार्ट हो गया दोस्तों, वो दूसरी चीज ये हो गई कि वो डिस्ट्रैक्ट हो रहा है बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड में, इस वजह से उसका समय का कुछ हिस्सा ये बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड खा जाते हैं दोस्तों। इनसे trivial talk, trivial talk, trivial talk का मतलब हो गया कि फालतू की बातें, फालतू की बातें, फालतू की बातें जो है आज के टाइम में बहुत ज्यादा शुरू हो गई है दोस्तों, चाहे वो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड से हो, चाहे केवल फ्रेंड से हो। गाइस आजकल के ट्राइवियल टॉक्स में हर कोई मास्टर हो गया है। लोगों की कन्वर्सेशन आज की सुनो और अपने पिताजी लोगों से पूछो, वो आप हमारे आपके साथ आज की जनरेशन के साथ नहीं बैठना पसंद करते। क्यों? क्योंकि इनकी टॉक उनके समय के हिसाब से मैच नहीं खाती है और हम उनको कहते हैं old people, old fashion people. वो ओल्ड फैशन नहीं हो गए, आप डिस्ट्रैक्ट ज्यादा हो गए। तो तीसरी चीज जो होती है जो शुरू हो गई, जिसको कुछ समय हमारे समय को खाना शुरू कर दिया, that is trivial talk. चौथे नंबर पे आना शुरू हो गया है दोस्तों unnecessary travelling. Unnecessary travelling, unnecessary travelling जो शुरू कर दी हम लोगों ने, अननेसेसरी ट्रैवल करना जो शुरू कर दिया दोस्तों, ये एक फालतू की चीज हो गई, अननेसेसरी ट्रैवल करना। पांचवी चीज जो आ गई दोस्तों, फैशन। हम आजकल फैशन में मरे जा रहे हैं। फैशन, फलाने ने ऐसा कपड़ा खरीदा अपन खरीदेंगे, फलाने ने जो है उस जगह पर फोटो खींच के डाली, अब मेरे को भी फोटो खींच के डालना है, फलाने ने ये कर दिया मेरे को भी ये करना है, कॉपी शुरू कर दिया लोगों ने, हैं? उसने फूड ब्लॉगर वो बन गया, मेरे को भी फूड ब्लॉगर बनना है। अरे खुद का इंटरेस्ट भी तो देख लो। अपन क्या करते हैं, दूसरों को देखकर कॉपी मारते हैं और फैशन के चक्कर में मरे जा रहे हैं। हम उसने ऐसी ड्रेस पहनी है, मुझे भी वैसी ड्रेस पहननी है। आपके पास पैसे हो या ना हो, बाप का जान खा लोगे गला पकड़ के, ड्रेस पहननी वैसे। तो गाइस ये कुल मिला के ये आपके टाइम में, आज के टाइम में ये जो चीजें शुरू हो गई ना, ये पुराने समय में नहीं थी भाई, पुराने समय में थी ही नहीं, पुराने समय में थी ही नहीं। My dear students, कल भी आप इंसान के पास 24 घंटे थे, आज भी इंसान के पास 24 घंटे, 24 आवर्स पहले भी थे, 24 आवर्स आज भी है, 24 घंटे कल भी थे, 24 घंटे आज भी है। पहले के 24 घंटे में इंसान ये नहीं करता था, आज के 24 घंटे में इंसान ये सब करता है। इसके बाद जो समय बचता है, एक स्टूडेंट उस समय में पढ़ाई करता है, एक बिजनेसमैन उस समय में बिजनेस करता है, हर एक आदमी इसको करने के बाद बाकी काम को करता है। इस वजह से बाकी उसके पास समय ही कितना बच गया 24 में, 4 से 10 घंटे निकाल ले तो बहुत बड़ी बात है सोने होने के बाद दोस्तों। तो एक ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपका जो मेरा सबसे पहला सवाल था ना कि आजकल समय की इतनी कमी क्यों महसूस होती है, क्योंकि आप डिस्ट्रैक्शन के शिकार हो चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने उस काम में अपने समय को लगाएं और फ्रूटफुल हो, हर एक चीज आपका अच्छे तरीके से सफल हो, तो आप अपने आप को डिस्ट्रैक्शन से बचा लो, सब कुछ सुधर जाएगा दोस्तों।
समझ पा रहे हैं? तो मेरे इस सवाल का, आपके इस सवाल का जो मैंने खुद लिखा है, इसका पहला जवाब है कि अपने आप को कोशिश करो इन चीजों से दूर रखने का। आप अपने आप को कोशिश करो सोशल मीडिया से, सोशल मीडिया पे अननेसेसरी लाइव रहने का। आप अपने आप को कोशिश करो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड से अननेसेसरी टॉक। मैं ये नहीं कह रहा कि एकदम जीरो कर दो ये सारे के सारे और चले जाओ खुद को आजादी से पहले 1940 में पहुंचा दो, 1930 में पहुंचा दो, 20 में पहुंचा दो। नहीं, मैं इसको जीरो करने की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगर इन चीजों में अभी तक टोटल मिला के अगर आपके 10 घंटे जा रहे हैं तो इसको टोटल खत्म कर दो 2 घंटे के अंदर, पूरा का पूरा समय खाली हो जाएगा, पूरे आप पूरी तरीके से खाली हो जाएंगे दोस्तों। तो पहली चीज जो आपको करना चाहिए वो यहां पे, जब आप अपने 24 घंटे में से अगर ये 10 घंटे को उठा के 8 घंटे कर दिया तो आप खुद देखोगे आपके पास इतना समय होगा कि आप आज के हिसाब से एडवांस भी रहोगे और my dear students, आप बहुत ज्यादा आपके पास टाइम होगा तो आप जो करना चाहोगे उस समय पे वो कर सकोगे। ठीक है, तो एक चीज तो ये हो गई। एक दूसरा सवाल निकल के आता है सामने, आपके पास कितना समय है? मैं चाहूंगा कि ये चीज अब जो मैं इसमें बताने जा रहा हूं ये हर एक बच्चा कैलकुलेट करे, हर एक बच्चा इस चीज को कैलकुलेट करे कि आपके पास कितना समय है। तो सुनो, जनरली आज के टाइम में एक इंसान की एज कितनी मानी जाती है? 70 ईयर्स। आज के टाइम में एक इंसान लगभग एक एवरेज ले लो, 70 से ज्यादा नहीं जी रहा है, 70 के बाद तो रगड़ रगड़ के चल रहा है जिसमें वो खुद कुछ ना कर सकता है। ये 70 में भी बड़ा बुरा हाल रह रहा है आज के टाइम में, क्योंकि जिस तरीके के हमारे आपके खान पान है उसके हिसाब से उम्र 70 तक पहुंच जाए तो बड़ा, मतलब बहुत बड़ा काम हो गया। और 70 साल हमारी एज है, 70 साल एज है हमारी, और टोटल होती है एक एवरेज एज है। 70 साल तक इंसान एकदम बुढ़ापे में आके भी काम कर सकता है, करना चाहे तो। और दूसरा, आज की वर्तमान एज आपकी अगर ले ले, कोई 20 साल होगा, कोई 28 साल, कोई 25 साल, कोई 30 साल, कोई 14 साल, अलग अलग होंगे। मैं एक एवरेज ले लेता हूं कि आप मान लो आप 25 इयर्स के हो, आप अपने हिसाब से जितने भी साल के आप हो ना, आप उतने निकाल लेना अपना, ठीक है ना। आपके पास 70 साल है, कहते हैं कि 70 साल आपके पास समय है। आप, मैं चाहूंगा सभी लोग फटाफट मोबाइल उठा लो, आप कैलकुलेटर खोल लो, मैं भी खोल लेता हूं, मेरी मैथ्स बहुत अच्छी नहीं होगी, कैलकुलेट तुरंत नहीं कर पाऊंगा। 70 साल आपके पास समय है, मैंने 70 लिखा कैलकुलेटर में। 70 साल को हम दिन में कन्वर्ट कर लेते हैं, साल मल्टीप्लाई बाय डे करो, मल्टीप्लाई बाय एक साल में 365, मल्टीप्लाई बाय हमने 365 किया, अपने पास 25,550 दिन है। ईश्वर हमें 25,550 दिन देकर भेजा। अब तक आपने जो कुछ भी किया उसमें आपने 25 साल खपा दिए भाई साहब। फिर जीरो करो, 25 मल्टीप्लाई बाय 365, 9125 दिन आप खा गए, 9125 दिन आप खा गए। इसको माइनस करो, आपके पास कितने दिन बचे? 9125, 25,550, 25,550, ठीक है, 25,550। ठीक, कितना बचा? 16,425। 16,425 आपके पास अभी बचे हुए 16,425 दिन। 16,425 दिन में मेरे प्यारे बच्चों, जनरली एक इंसान अगर देखें तो दिन के एक तिहाई हिस्से पर उसकी कोई कमांड होती ही नहीं है। एक तिहाई हिस्सा मतलब 24 घंटे में से 6 घंटे गिरी से गिरी हालत में भी 6 से 7 घंटे इंसान सोएगा, खाएगा, पिएगा, फ्रेश होएगा। जिस टाइम पे वो कुछ भी प्रोडक्टिव नहीं कर सकता है अपने करियर को बनाने के लिए, एक तिहाई हिस्सा। तो हम सबसे पहले इस 16,000 दिन में से इसका एक तिहाई काट दें भाई साहब। 16,000 आपने लिखा, 16,425, 16,425 डिवाइडेड 3 कर दीजिए, 5,475। 5,475 इतने दिन पे आपका कोई कमांड नहीं है भाई साहब, आप इतने दिन में कुछ नहीं कर पाएंगे। तो 5,475 आया, इसको माइनस कर दीजिए। अब आपके पास कितना समय बचा? 5,475 में से हमने 16,425 को माइनस करना है। 16,425, 10,950 बचा। 10,950, सुनिएगा ध्यान से, 10,950 यानी कि आपने कितना मतलब 8 3 24, तो आपने 8 घंटे माइनस किए, 16 घंटे के हिसाब से, एक दिन के 16 घंटे के हिसाब से आपकी जिंदगी में केवल 10,950 दिन बचे हुए हैं, 16 घंटे के हिसाब से। अब इस 16 घंटे में दोस्तों आपका ध्यान से सुनिएगा, आपकी कुछ चीजें जैसे शादी ब्याह अटेंड करना, बीमार पड़ना, सोशल मीडिया जो डिस्ट्रैक्शन मैंने दिए थे उसमें से 2 से 3 घंटे उन डिस्ट्रैक्शन में ना चाहते हुए भी जाना। भैया ऐसा तो है कि नहीं सारी सोशल मीडिया अनइंस्टॉल मार दोगे आप, ऐसा तो है नहीं रिश्तेदारों के यहाँ जाना बंद कर दोगे, ऐसा तो है नहीं कि हमने एकदम अमृत पी लिया कभी बीमारे नहीं पड़ेंगे, शादी भी अटेंड नहीं करेंगे, हम अपने आप को सोशल लाइफ से दूर कर दे, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। तो my dear students, इस बात की गारंटी है कि आपके पास जो 16 घंटे के हिसाब से आपने हिसाब किए हैं, इसमें से मिनिमम मान के चलो कि 40% भाई साहब समय आप ना चाहकर भी इन चीजों में बर्बाद करोगे। 40% समय, एग्री करते हो इस बात से? 40% टाइम आपका जाएगा ही जाएगा। कभी बीमार पड़ गए तो 4 दिन पड़े हुए बीमार पड़ गए, तो शादी ब्याह में पूरा दिन लगा दिया, उस दिन कोई काम नहीं किया है ना, कुछ हो गया कुछ हो गया, तो 40% टाइम आपका जाएगा ही जाएगा दोस्तों। तो आपके पास समय जो बचा हुआ है 10,950, इसका 40% निकालिए। 10,950 का इंटू किया हमने 40%, 4,380। गाइस 10,950 मैं नेक्स्ट में कर लेता हूं।
10,950 ये लिखा हुआ है, 10,950 माइनस कितना आया 4,380, 4,380 कितना होगा दोस्तों? 10,950, 10,950 यह आएगा 6,570 is equal to 6,570। मेरे प्यारे साथियों, थोड़ा ध्यान से संभल के, चीजों को संभल के, आप कुछ भी कर लो, आपके पास अगर आपकी आज की उम्र है 25 साल, तो आप अगर अपनी पूरी जिंदगी जीते हैं तो my dear students आपके पास मात्र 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 मात्र, अच्छा एक और चीज सुनो, एक और चीज, इतना हो गया। मैंने अभी आपकी उम्र कितनी निकाली थी दोस्तों? 70 साल का। ये 70 के हिसाब से मतलब आपके पास केवल इतने दिन का समय है, लेकिन 70 साल तक, 70 साल की उम्र तक कोई काम नहीं करता आदमी, मैक्सिमम 60 तक करेगा, बस 60 तक काम करेगा, इससे ज्यादा काम नहीं करेगा। फिर उसको तो जय श्री राम, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, कंठी भी लपेटना होता है, इधर उधर करना है, फिर शरीर में उतनी ताकत नहीं रह जाती कि अंतिम के 10 साल वो काम कर पाए। तो कुल मिला के आपके 10 साल काम और नहीं हो पाएंगे, 10 साल काम नहीं हो पाएंगे। इसका मतलब 365 होता है, 365 में 0 बढ़ा दीजिए 10 साल, तो इतने और घटा दीजिए साथियों, आप चाहकर भी नहीं काम कर पाएंगे इस 10 साल अंतिम के। तो 0 का 0 हो गया, 7 में से 5 गए 2 हो गया, 5 में से 6 गए 9 हो गया, 5 में से 3 गए 2 हो गया। आपके पास केवल 2900 दिन बचे हुए हैं। राउंड फिगर ले लो, 3000 दिन बचे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, आपके पास कुल मिला के 3000 दिन है, मात्र 3000, कुल 3000 आपके पास। मेरे प्यारे साथियों, आपके पास कुल 3000 दिन है काम जिसमें आप कर सकते हैं, मतलब 24 घंटा पूरा हिसाब, 3000 दिन टोटल, 24 घंटा पूरा हिसाब। तो my dear students, अगर आपके पास कितना समय है कोई पूछेगा तो आपके पास केवल इतने दिन का समय है जितने में आप काम कर सकते हैं, जितने में आप एक्टिव रह सकते हैं। आवर्स में निकालना चाहो तो मल्टीप्लाई बाय 24 कर लीजिए, संख्या थोड़ी बड़ी हो जाएगी, अपने को लगने लगेगा बहुत ज्यादा अपने पास समय, लेकिन नहीं, आपको जब कभी भी मेरे प्यारे साथियों दुनिया में कुछ भी करने जाओ ना, इस बात का ख्याल रखें, अगर आपने अपना एक दिन भी बर्बाद किया तो आपने अपना वो समय बर्बाद किया जिस समय में आप काम कर सकते थे। आपका एक दिन बर्बाद हुआ, 2920 में से 2919 रह जाएगा, फिर एक बर्बाद किया 2918 रह जाएगा, 2917 रह जाएगा, 16 रह जाएगा, 15 रह जाएगा, 14, 12, 10, 2900, फिर 2800, 2700, 2600, 2500, 2400, ऐसे करके जीरो होगा और 70 सालों के मर जाएगा इंसान। खुद से एक छोटा सा सवाल पूछिएगा, आपका आज का दिन पूरा आपने खत्म कर दिया, अपना आज का दिन आपने पूरा खत्म कर दिया, क्या आपने आज अपने पूरे दिन अपने करियर डेवलपमेंट के लिए कुछ भी किया? सवाल जरूर पूछा कीजिए, लोग सवाल नहीं करते अपने आप से। आपने अपने करियर डेवलपमेंट के लिए कुछ भी किया? अगर आपको जवाब आता है कि नहीं यार आज तो पूरा दिन ऐसे ही टाइम पास में चला गया, तो भाई साहब आपने अपनी जिंदगी में अपने कुछ दिन अपने आप को मार डाले अपने ऐसे ही। भाई साहब मत करो, जितना टाइम निकालना था निकाल दिया, आपके पास कितना समय बचा है तो आपके पास कुल इतना समय बचा है।
जिंदगी में आप इतने ही समय में, इतने ही समय के अंदर जो करना चाहोगे कर पाओगे, इससे ज्यादा आपके पास टाइम ही नहीं है भाई साहब। ठीक है, तो याद रखिएगा इतने समय में ही आपको करना है। घंटे में कन्वर्ट करना चाहो मल्टीप्लाई बाय 24 कर लीजिए, क्योंकि मैंने बाकी सब का निकाल दिया था ना 8 8 करके, 24 कर लीजिए, आपके पास जितना होगा 2920 आया ना, 2920 कर लीजिए, 2920 मल्टीप्लाई बाय 24 करेंगे तो आपके पास 70,000 घंटे, 70,080, 70080, इतने घंटे आपके पास है। एक एक घंटे निकालोगे तो एक एक घंटे आप वेस्ट कर रहे हो, समझ पा रहे? तो दूसरे नंबर पे जो आपको चीज समझनी है वो ये समझनी है कि आपके पास जो समय है वो केवल इतना है, एक घंटे भी बर्बाद करते हैं तो आप अपने जिंदगी का वो टाइम वेस्ट कर रहे हैं जिस टाइम में आपको अपने लिए कुछ करके बनना था दोस्तों। ठीक, तीसरा सवाल जो एक स्टूडेंट को अपने से पूछना चाहिए जिंदगी में, हमेशा याद रखें आपका समय कितना कीमती है। पैसा देके तो खरीदे नहीं। जैसे हम कभी भी कोई चीज लेकर आते हैं, हमने घड़ी खरीदी, कोई पूछता है कितने का है तो अपन लोग कीमत बता देते हैं कि इतने का है। हमने टी शर्ट खरीदी कितने की है तो हम कीमत बता देते हैं इतने की है। मोबाइल खरीदा कितने का है तो हम कीमत बता देते हैं इतने का है, क्योंकि हमने उसकी कागज की कुछ करेंसी पे करी है, पे करी ना, हमने कुछ उसको दिया है, इस वजह से जब हमें मिला तो हमें लगा कि ये चीज इतने की है। लेकिन हम अपने समय की कीमत एक्चुअली अंदाज नहीं पाते हैं, ना लगा पाते हैं। इस वजह से हम अपने समय को जहां मर्जी जो जितना मांगता है उसको बाटा बाट बाटा बाट मंगाए मचाए रहते हैं। हमने अगर घड़ी खरीदी, कोई हमसे कहेगा भाई घड़ी दे दे, देंगे उसको? देंगे भी तो भाई वापस लेने की सोच रखेंगे कि भाई घड़ी लिया था ना शादी के लिए, अब चल वापस कर, हो गया कि जिंदगी भर के लिए ले लिया क्या तूने घड़ी। अगर आपसे कोई आपकी बाइक मांगेगा दे दोगे तो अगले दिन वापस भी तो मांगोगे, मांगोगे ना, क्यों? क्योंकि आपने उसके लिए पैसे पे किए। समय हमसे कोई कितना भी मांगता है हम दे देते क्योंकि पैसे नहीं पे किए। क्यों कि पैसे नहीं पे किए तो आपको पता नहीं चल पा रहा कि आपके समय की कीमत कितनी है। तो मैं चाहूंगा आप सबसे पहले अपने समय की कीमत निकालना सीखो। किस जॉब की तैयारी कर रहे हो आप बताओ मुझे। देखो, आप किसी ना किसी ऐसे जॉब की तैयारी कर रहे होंगे जिसकी सैलरी 20,000 से लेकर 1 लाख रुपए के बीच की होगी, ठीक। लेकिन ज्यादातर 20,000 से 50,000 वाले बच्चे होंगे, ठीक है। 1 लाख तक बहुत कम बच्चे उस वाले एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे जो यहां पे होंगे। 20,000 से 50,000 वाले बच्चे ज्यादातर होंगे, ठीक। मैं एक मोटा मोटा ले लेता हूं, बीच का रास्ता उठा लेता हूं। मान लो आपकी सैलरी, आप किसी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसकी सैलरी 30,000 रुपए है, समझना 30,000 रुपए सैलरी के आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक। आपकी सैलरी 30,000 रुपया है, कितने दिन की दोस्तों? 30 दिन की, 30 डेज की। भले आप 25 दिन 26 दिन काम करोगे, लेकिन आपको जोड़ के दिया होता है कि हाँ ये 30 दिन की सैलरी है। तो मान लो बाकी पूरे दिन मिला के 30 दिन की सैलरी आपकी 30,000 है। तो एक दिन की सैलरी, वन डे की सैलरी कितनी हो गई आपकी? एक दिन की सैलरी हो गई आपकी दोस्तों 1,000 रुपया।
1000, ठीक है ना, 3 0, 1000 रुपया हो गई। अगर एक दिन में आप 8 घंटे काम करते हैं, कुछ घर वर में भी आके काम करेगा आदमी, मोटा मोटा ले लो 10 घंटे काम करते हैं तो 10 घंटे का 1000 है, तो एक घंटे का कितना हो गया, 1 आवर का कितना रुपया हो गया आपका, 100 रुपया। समझते चलिएगा, कैलकुलेट जरूर करिए। अगर आप जब जॉब पा जाएंगे तो आपके एक घंटे की जो कीमत होगी वो होगी 100 रुपया। अगर आपको ईश्वर ये देता कि लो भाई कितने घंटे चाहिए, तुमको कितना चाहिए, 5 लाख घंटे दे दो साहब, लो अच्छा तुम 5 लाख घंटे ले जाओ, तुमको कितना चाहिए साहब, गरीब आदमी हूं, मेरे को तो बस 4000 चाहिए, 4000 लो, 100 रुपए के हिसाब से चल ला 4 लाख रुपए ला। अच्छा तुमको कितना चाहिए, इतने चाहिए। मान लो ईश्वर ने तुम्हें घंटे बेच बेच के दिए होते, तुम 100-100 रुपया के हिसाब से खरीदे होते अगर घंटे, तो आप बताओ अपने दोस्तों को कितने घंटे देते गप सड़ाका करने में, गर्लफ्रेंड को कितना टाइम देते तुम यहां पर बतियाने में, घुमाने में, पिक्चर दिखाने में, कितना समय देते तुम अपने आप को ले जाके। कोई भी हो मूवी रिलीज हो गई, चलो यार ऐसा करते हैं पहले जो है मूवी देख कर आते हैं, बढ़िया मूवी आई है एक तो, ओ भाई सीरीज शुरू हो गई, सीरीज आ गई, 9 घंटे की सीरीज देख डाले, 12 एपिसोड आप बैठ के, कितना लगाते आप बताओ। खुद से ये सवाल जरूर पूछिएगा। आप क्या सोचते हो कि जब नौकरी मिल जाएगी तब हम ये करना शुरू कर देंगे? नहीं, जब नौकरी मिल जाएगी तब कुछ भी कर लेना, लेकिन अभी जब तक नौकरी नहीं मिली है, खुद के इन घंटों को जिसकी कीमत है 100 रुपया घंटा, किसी को भी देने से पहले 1000 बार सोच लेना भाई साहब। 100 रुपया घंटा के आप आदमी हो कब? जब आप 30,000 रुपया महीना कमाते हो। ये मैंने एकदम एग्जैक्टली कि मतलब मुझे कैलकुलेशन में आसानी हो, बाकी आप अपने हिसाब से एकदम एग्जैक्ट अमाउंट निकाल सकते हो। अगर आप किसी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें सैलरी 50,000 रुपया है, 25 दिन का काम है, कैलकुलेट करो। अगर सैलरी 50,000 रुपया है, महीने के 25 दिन काम कर रहे हो, तो 25 दिन का 50,000 तो एक दिन का 2,000 रुपया। अब एक दिन में कोई आदमी की इनकम अगर 2,000 रुपए की है तो भाई साहब एक दिन में वो इंसान मान लो 8 घंटे काम करता है, लंच वंच ब्रेक छोड़ दो, 9 घंटे की तो कुल जॉब होती है, 8 घंटे काम करता है तो 2000 डिवाइडेड 8 करो, 8 दूनी 16, 8 45, 8 दूनी 16, 4 बचे, ये जीरो जोड़ो 8 45, और ये कुल मिला के 250 रुपए घंटे की कीमत है। क्या आप CHSL की तैयारी कर रहे हैं क्या, या CGL की तैयारी कर रहे हैं? अगर आप CGL या CHSL की तैयारी कर रहे हैं तो आपके घंटे की कीमत है 250 रुपया भाई साहब। अगर आप किसी को भी 5 मिनट भी देते हो ना, 1 घंटे भी किसी से गप सड़ाका करते हो ना भाई साहब, किसी की शादी में 4 घंटे से ठुमके मार रहे हो ना भाई साहब, तो समझ लेना कि आपने अपने घंटे 250 रुपए घंटे के हिसाब से आपने उसको कितना ज्यादा पैसे का घंटा दे दिया।
अगर कोई भी बच्चा अपने करियर को लेकर सीरियस है, जब आप अपने करियर को बनाने की स्टेज में हो तो अपने घंटे को संभाल के खर्च करें। आपके घंटे बहुत ज्यादा कीमती हैं भाई साहब, आपके घंटे बहुत ज्यादा कीमती हैं। आप 250 रुपया घंटे हैं आपके, कितना घंटा दे दोगे भाई? अगर कभी भी दोस्त के साथ 1 घंटा घूमने का मन करे तो वहां पे सोचा करो कि ठीक है, वहां पर जाने से कुछ आपका भला होगा, माइंड फ्रेश है। मान लो आप पढ़ते पढ़ते एकदम एग्जॉस्ट हो गए, अब दोस्त के साथ घूमने चले जाओ, चलेगा। आप जो है पूरे महीना कहीं नहीं गए, कुछ नहीं किए, एकदम पक गया है दिमाग पढ़ते पढ़ते, अब चलो ऐसा करते एक मूवी देख लेते हैं, चलेगा। 250 के टिकट में 3 घंटे की मूवी 750 रुपए अपने इस घंटे को खर्च करके 1000 की मूवी पड़ती है भाई साहब, चलेगा। लेकिन ये नहीं कि दोस्त ने कह दिया चल भाई तेरा टिकट मैं ले लेता हूं, है अब कोई दिमाग ना थका हुआ है ना कुछ है, दोस्त ने कह दिया चल तेरा टिकट मैं ले लेता हूँ, चल भाई आ रहा हूं तुरंत, अब मुंह उठाए पहुंच गए। तो तुम्हें जरूरत नहीं थी उस 3 घंटे को वहां लगाने की, फिर भी तुम गए। You wasted your 750 rupees, he wasted his only 250, you wasted your 750। आपने अपना 750 रुपया बर्बाद कर दिया। तो ये कैलकुलेशन अपने आप को अपने दिमाग में गांठ बांधवा दो भैया, आपके घंटे की कीमत क्या है। इंसान अपनी जिंदगी में केवल ये समझ ले कि वो कहीं पर भी समय लगाएगा तो वो एक कुछ पैसे वहां पे फंसा रहा है। अगर आपका पैसा कहीं पर लगेगा तो आप गलत जगह पे कभी भी अपना टाइम दोगे ही नहीं, क्योंकि आज से आपको आपके समय की कीमत पता चल गई है कि आपके समय की क्या वैल्यू है। समझ रहे हैं? जिस भी जॉब की तैयारी कर रहे हो उसका निकालो अमाउंट कितना मिलेगा और उसमें इन हैंड सैलरी में कैलकुलेट कर लो, आपके घंटे की कीमत मिल जाएगी। 8 घंटे डिवाइड करना, 9 घंटे टोटल काम होता है, 1 घंटा लंच वंच में हटा दो तो 8 घंटा कुल काम करता है इंसान। तो मेरे भाई पहला काम ये करना है, दूसरा काम अपने आप को डिस्ट्रैक्शन फ्री कर देना है, और तीसरा काम दोस्तों, आप आज के टाइम में फ्री क्यों नहीं है, क्योंकि उसका कारण हमने आपको डिस्ट्रैक्शन बताया। एक ये करना है दोस्तों। दूसरा मैंने क्या बताया, आपका समय कितना कीमती है ये अपने आप को जरूर बता दें आप सभी लोग। दूसरी चीज मैंने आपको बताई कि आपके पास कितना समय है, तो समय की कैलकुलेशन भी आपको पूरी सिखा दी, और आपके पास समय जितना भी है आज के टाइम में इतना कमी क्यों महसूस होती है उसका कारण भी मैंने आपको बता दिया। ये तीनों चीजें अगर आप फॉलो कर गए तो लाइफ में समय का दिक्कत कभी भी आपको नहीं होगा। time management की बहुत सारी क्लासेस आपको देनी होगी, ये उसका एक पार्ट है, एक झलक है जो मैंने आपके साथ शेयर की। बाकी चीजों पर मैं आगे भी क्लासेस लेकर आऊंगा और आपको बताऊंगा। इसी चैनल पे चीजें मिलेगी। स्टडी गाइड चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पे क्लिक करें। इंग्लिश पढ़ना हो तो मुझसे इन टाइमिंग्स पे आप इंग्लिश पढ़ सकते हैं। और my dear students, आज का ये time management की ये session आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, ठीक है। तो जो भी चीजें आप जिस टॉपिक पे चाहते हैं कि मैं आपके लिए क्लासेस लेकर आऊं, मैं आपके लिए वीडियोस बनाऊं इंग्लिश सब्जेक्ट के अलावा, क्योंकि वो तो मैं ऑलरेडी पढ़ा ही रहा हूं, तो वो चीज आप कमेंट में बताएं, मैं आपकी प्रॉब्लम पर कोई ना कोई सोल्यूशन जरूर लेकर आऊंगा वीडियो के माध्यम से साथियों, ठीक है।
सो ये सारी चीजें हैं और उसके बाद आपको फटाफट यहाँ पर आना चाहिए। अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप पेड बैच भी ले सकते हैं। Unacademy लर्नर ऐप पर जाकर इसी ऐप को इंस्टॉल करके जो भी एग्जाम आप चाहते हैं उस एग्जाम के लिए Subscription लीजिए और पेमेंट करके आप यहाँ पे क्लासेस भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये रही पूरी कहानी दोस्तों। बाकी आप जाइए, इन सारी चीज़ों को time management के हिसाब से जो बताया गया उनको फॉलो कीजिए। आपका पढ़ाई का शेड्यूल भी अच्छा होगा, आपकी हेल्थ के लिए भी आप टाइम निकाल लोगे, आप फैमिली के लिए भी टाइम निकाल लोगे और सोशल लाइफ भी आप मेंटेन कर लोगे। जस्ट अरेंज एवरीथिंग, टाइम को इधर से निकालो, सब चीज़ों को मैनेज करो, time management अपने आप हो जाएगा। मुझे बताइएगा कि ये सारी चीज़ें फॉलो करके आपको क्या बेनिफिट मिला इस वीडियो से, जो भी चीज़ें यहाँ पे शेयर की गई। Thank you very much and all the best for your time management. Signing off.